अलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपनी यूट्यूब चैनल कैपिटल गेन में आज हम बात करने वाले हैं निफ्टी 50, निफ्टी बैंक, निफ्टी नेक्स 50, निफ्टी स्मॉल कैप और निफ्टी मीड कैप इंडेक्स के बारे में तो चलिए बात करेंगे निफ्टी 50, आज कल क्लोज हुआ था 15,923 पर 15,923 पर आज बड़ी भारी गेप डाउन ओपनिंग करता हैं सुबह खुलता है 15,544 पर 15,754 पर खुलते ही उपर भागता है और भागते ही भागते आज का पीक बना लेता है 15,836 का वही आज का पीक होता है उसके बाद उसी रेंज में कॉंसोलिडेट करते रहता है करते रहता है करते रहता है थोड़े छोड़े बाद लगपक आधे सेशन के बाद एक बड़ा डीप लेता है बड़ा डीप लेने के बाद फीर थोड़ा उट खड़ा होता है और कॉंसोलिडेट करता है सेकेंड टाइम इससे भी बंद होता है टेक्निकल एनालिसिस की तो निफ्टिव के केंडल आज डो जी केंडल बनी है उपर की विक और नीचे की विक दोनों ही लंबी है बोड़ी बहुत ही छोटी मामुली सी बोड़ी आपको दिख रहे होगी एकदम छोटी सी बोड़ी है यह प्रदर्शित कर रहे है केंडल को यही नहीं पता चल रहा है कि उसको उपर जाए कि नीचे जाए बूल्स और बियस ने काफी अपना दमखम दिखाया लेकिन ना ही बाजार को उपर ले जा सके ना ही नीचे ले जा सके केंडल के पोजिशन के इसाप से और एक चीज़ और देखने को मिल रहे है यह मानना है कि यह अगः क्या होता है बात करें कि आरस i Hem काफी गिर्राओत पर रहा है बात करें को वह सबसे ज़्यादे चेड़ाय हुए है और सबसे जबpoint चाठी हो की बड़त के साथ 121.40 रूपीज पर बंद हुआ फॉलवड बाई BPCL, Divis Lab, Nestle India, Tata Consumer Product, Britannia and Dr. Regist Lab बात करे सबसे गिरावट वाले सेरो की तो आज लाली आली ही लाली आली नुमा माहल रहा HDFC ग्रूपे काफी सारे सेर बहुत ही जादे गिरे हुए थे शुरुआत होती है HDFC बैंक से सबसे जादे गिरावट 3.37% की गिरावट के साथ 1471 पर बंद हुआ फॉलवड बाई HDFC Life, Indecent Bank, HDFC, Hindalco, Axis Bank and Adani Ports बात करें निफ्टी बैंक की तो निफ्टी बैंक का हाल भी कुछ निफ्टी 50 की तरह ही रहा निफ्टी बैंक कल ग्लोज हुआ था 35,751 पर आज ओपन होता है 35,070 पर बड़ी गैप डाउन ओपनिंग करता है उसके बाद खुलते ही थोड़ा उपर जाता है उपर जाते जाते थोड़ी देर में आज आज का अपना हाई बना लेता है 35,347 का फिर नेवर लुकिंग बैक गिरते ही रहता है गिरते ही रहता है और मिट के सर्ण में आज का लो बनाता है 34,899 का उसके बाद कॉंसोलिडेट करते हुए थोड़ा सचल कर 35,079 पर 1.88% की गिरावत के साथ बंद होता है निफ्टी ब केंग को देखा जाए तो डोजी केंडल बनी हुई है सेम एज निफ्टी फिफ्टी उपर की भी कर नीचे की भी काफी लंबी है और बीचे बाडी बहुत ही छोटी है बाडी में ग्रीनेस है यह प्रदर्शित कर रहा है कि कहीं ने कहीं बुल्स आज हावी रहे बुल्स और ब्यास ने दोनों तरफ बहुत ही दमखम लगाया बजार काफी वोलाटाइल रहा और आज दो आईपी ओ की लिस्टिंग भी हुई केंडल को देखा जाए खेर केंडल को देखा जाए तो केंडल काफी नीचे बनी हुई है पिछली केंडल से काफी बड़ा गैप छोड़ा ह हुआ है जो कि आज निफ्टी बैंग ने गैप डाउन ओपनिंग की थी सुनर और लेटर ये गैप भरना चाहिए पिछले कुछ दिनों में भी काफी सारे गैप हुए है जो सुनर और लेटर फील होते है तो देखते हैं अभी आगे देखना होगा कि कब गैप होता है बात क कर में सीडी की तो में सीडी क्रोस और अभी भी बुलिश चल रहा है लेकिन उसके बुलिश में गीरावट आई है यह संकेत है कि कहीं न कहीं बाजार में आज प्रॉफिट बुकिंग आवी रही बात करें निफ्टी बैंक के स्टॉक्स की तो आज सारे के सारे स्टॉक अलियाली में डूबे हुए थे काफी जाज़े प्रॉफिट बुकिंग इन स्टॉक्स में देखने को मिली सबसे जादे गिरा और बैंक में देखने को मिली 3.37 परसेंट गिरा हुआ था फॉलएड बाइंडेसन बैंक आई डिफसी फॉस्ट बैंक और फेडरल बैंक एक्सी सबसे जादे बड़ा सबसे जादे बड़ा सबसे जादे बड़त के साथ आलकेम लेब में देखने को मिली 2.91 परसेंट की तेजी के साथ 3448 पर बंद हुआ फॉलएड बाइपलो हॉस्पिटल एलन्ट इन्फो टेक एच पी सी एल डाबर इंडिया हैवेल्स इंडिया एसी स सबसे जादे गिरा आट निफ्टी नेक्स 50 में अदानी ट्रांस्मिशन में देखने को मिली तक्रिबन 7.44 परसेंट गिरा हुआ था 7.44 परसेंट गिर कर 9.68 पर बंद हुआ फॉलएड बाइंडेस टावर, HDFC, AMC, अदानी ग्रीन, वेदान्ता, ग्लैन, इंटर ग्लो, जी के साथ 3,161 पर बंद हुआ, 3,161 पर बंद हुआ, फॉलएड बाइ भारत इलेक्टरिक, अलकेम लेब, अपॉलो ऑस्पिटल, एंड लेविशिस, प्रेस्टिज, स्टेट, वाई, क्वेशिस, कॉप, एंड टाटा पावर, मिल्केप में सबसे जादे गिरा हुआ और अ 855 पर बंद हुआ, फॉलएड बाइ लेंटी फाइनेंस, भेल, अदानी पावर, महेंद्रा एंड महेंद्रा फैनेंशिल, वाड अफन आइडिया, निप्पॉन इंडिया, जिंदल, स्टील, चलि अब बात करते हैं, निफ्टी स्मॉल केप इंडेक्स के बारे में, क्लॉइम फ्लेट, पॉली केप, एंड सेंचुरी प्लाइवोट, बात करें, निफ्टी स्मॉल केप में सबसे गिरावट वाले सेरों की, तो आज सायंट का सेर सबसे ज़्यादा गिरा हुआ था, 4.55% की गिरावट के जाद, 1014 प्रबंद होता है, फॉलएड बाइड बाइ इस एरो की लिस्टिंग भी हुई, आईपियो के दोर से गुजर के आज बोर्ड पर लिस्ट हुए, ऐसे इस एरो की मुवमेंट को रोजाना जानने के लिए, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ पड़े बेल आइकॉन को भी जमा सकते हैं, थैंक्स पर कर दिंग आइज का इसाम हुए.